नमस्कार, आज हम एक सूचना के को लेकर के उपस्थित हुए हैं। कार्यालय आयुक्त जनजाति कार्य मध्य प्रदेश, भोपाल, दिनांक इकतीस दस दो हज़ार बाईस का ये जो हमारे सामने आदेश आया हुआ है, इस पर चर्चा करेंगे। इसमें अतिथि शिक्षकों के अनुभव प्रमाण पत्र जारी करने के संबंध में दिशा निर्देश जारी किए गए हैं। संदर्भित पत्र बताया गया है कि दिनांक तीस बारह दो हज़ार उन्नीस का आप देख सकते हैं और दिनांक इक्कीस दस बाईस का जो पत्र जारी किए गए थे उन, उनका संदर्भ दिया गया है। उनमें भी कहा गया था कि अतिथि शिक्षकों के जो अनुभव प्रमाण पत्र हैं वो जारी किए जाएँ। देखिए, पत्र में लिखा गया है कि विषयांतर्गत संदर्भित पत्रों का अवलोकन करें और संदर्भित पत्रों द्वारा अतिथि शिक्षकों के अनुभव प्रमाण पत्र के संबंध में निर्देश जारी किए गए थे। चूँकि आदिम जाति कल्याण विभाग की शालाओं में एजुकेशन पोर्टल की व्यवस्था को मैंडेटरी नहीं किया गया है, इस कारण डिजिटल अनुभव प्रमाण पत्र जारी करने में समस्या आ रही है। यानी कि जो अतिथि शिक्षक जनजाति कार्य विभाग में काम कर रहे थे, ट्राइबल स्कूलों में काम कर रहे थे पढ़ाने का, तो ऐसे टीचरों का जो अनुभव प्रमाण पत्र है वह डिजिटल बनने में उनकी दिक्कत आ रही है। अतः अतिथि शिक्षकों के अनुभव प्रमाण पत्र जारी करने हेतु निम्नलिखित व्यवस्था की जाती है। तो डिजिटल ना होकर के अब उनका जो है वह ऑफलाइन अनुभव प्रमाण पत्र बनेगा। पहला देखिए, संलग्न निर्धारित प्रपत्र में अतिथि शिक्षक के रूप में कार्य संबंधी जानकारी को संस्था प्रमुख से सत्यापित कराकर उपस्थित पंजी की सत्यापित प्रति के साथ संबंधित डीडीओ, संकुल प्रचार या बीईओ को प्रस्तुत करेंगे। यानी कि जो अतिथि शिक्षक कार्य कर रहे थे वो अपनी जानकारी संस्था प्रमुख से सत्यापित कराएँगे। जिस विद्यालय में वो पढ़ा रहे थे वहाँ वो सत्यापित करा करके अपनी पूरी जानकारी को और डीडीओ अपने संकुल प्रचार के पास उपस्थित होंगे संपूर्ण जानकारी लेकर के। डीडीओ मानदेयक से पुष्टि कर अनुभव प्रमाण पत्र पर हस्ताक्षर कर प्रति हस्ताक्षर हेतु जिला कार्यालय को प्रेषित करेंगे। अब डीडीओ का कार्य है कि वो उसको पुष्टि करेगा कि ये इसका जो कार्यकाल था, उसकी जो जो शिक्षक द्वारा जानकारी दी जा रही है, जो उसके वो अपना अनुभव प्रमाण पत्र बनाने के लिए जो दस्तावेज़ प्रस्तुत कर रहा है, वह दस्तावेज़ सही है या नहीं। तो डीडीओ अपना काम करेगा और उसमें हस्ताक्षर करेगा और प्रति हस्ताक्षर हेतु वो जिला कार्यालय को प्रेषित करेगा। तीसरा पॉइंट कह रहा है कि जिला कार्यालय के सक्षम अधिकारी सहायक आयुक्त जिला संयोजक से प्रति हस्ताक्षर उपरांत अनुभव प्रमाण पत्र मान्य होगा। जब ये डीडीओ के जो प्रचार हैं वो कर देंगे, उसके बाद वो उसको लेकर के और समस्त डॉक्यूमेंट लेकर के जाना होगा सहायक आयुक्त या जिला संयोजक के पास, और वहाँ से जब उनके हस्ताक्षर हो जाएँगे तो वह आपका प्रमाण पत्र मान्य हो जाएगा। चौथा पॉइंट कह रहा है कि उक्त समस्त हस्ताक्षरकर्ता कार्यालयों से जारी अनुभव प्रमाण पत्र में निर्धारित स्थान पर विधिवत जावक क्रमांक एवं दिनांक अंकित होगा। तो जो भी हस्ताक्षरकर्ता कार्यालय होंगे उनके लिए कहा गया है कि वो अपना जो भी पत्र प्रेषित कर रहे हैं, आगे बढ़ा रहे हैं काम को, तो वो अपना उसमें जावक क्रमांक वगैरह ये सब बना करके रखेंगे और डॉक्यूमेंट एक प्रति संधारित करके रखेंगे। कार्यालय संस्था संकुल संस्था सहायक आयुक्त जिला संयोजक कार्यालयों में प्रत्येक अतिथि शिक्षक के अभिलेखों को संधारित किया जाएगा, जिससे भविष्य में किसी विशेष प्रकरण पर जानकारी चाहे जाने पर उपलब्ध कराई जा सके। ये काम संस्था प्रमुख का है, संकुल प्रमुख का है, सहायक आयुक्त एवं जिला संयोजक कार्यालयों का है। तो यहाँ अतिथियों को इस वाले टॉपिक से कोई मतलब नहीं है, यानी कि आपके रिकॉर्ड को वो संस्था जो है वो संधारित करके रखेंगी। कभी भी अगर ज़रूरत पड़ती है आपके रिकॉर्ड के पुनः परीक्षण की, ताकि वो करने में उनको आसानी हो। छठवां पॉइंट कह रहा है कि उक्त व्यवस्था अनुसार अनुभव प्रमाण पत्र केवल उन्हीं अतिथियों को जारी किए जाएँगे जिन्होंने उच्च माध्यमिक शिक्षक, माध्यमिक शिक्षक, प्राथमिक शिक्षक की पात्रता उत्तीर्ण कर ली है। तो देखिए, जो भी टीचर उच्च माध्यमिक शिक्षक, माध्यमिक शिक्षक, प्राथमिक शिक्षक की पात्रता उत्तीर्ण कर लिए हैं, उनके लिए ये अनुभव प्रमाण पत्र जारी किए जाएँगे। तो आ, कुल मिलाकर के ये देखना है कि ये एजुकेशन वाले, एजुकेशन डिपार्टमेंट में जो टीचर पढ़ा रहे हैं, जो शिक्षा विभाग में पढ़ा रहे हैं अतिथि शिक्षक, उनके लिए यहाँ कोई ऐसा नहीं है, उनके लिए सब ऑनलाइन व्यवस्था की गई है, उनके ऑनलाइन अनुभव प्रमाण पत्र बन रहे हैं।
और ये सिर्फ ट्राइबल डिपार्टमेंट के लिए है और ये अनुभव प्रमाण पत्र जो हैं ट्राइबल डिपार्टमेंट में पढ़ाने वाले टीचरों के लिए हैं कि उनके जो अनुभव हैं वो जहाँ ट्राइबल डिपार्टमेंट में जो टीचर पढ़ा रहे थे वो ऐसा करवाएँगे। इस अनुभव प्रमाण पत्र के आधार पर ही उच्च माध्यमिक शिक्षक, माध्यमिक शिक्षक, प्राथमिक शिक्षक के पद पर नियुक्ति संबंधी कार्यवाही की जाएगी। तो ये भी स्पष्ट लिखा है कि जो भी अनुभव प्रमाण पत्र मान्य किए जाएँगे वो इसी आधार पर किए जाएँगे। अनुभव प्रमाण पत्र जारी करने के पूर्व संबंधित आवेदक की जानकारी का भली भांति परीक्षण कर लिया जाए तथा अनुभव प्रमाण पत्र के साथ उपस्थित पंजी की सत्यापित प्रति आवश्यक रूप से संलग्न की जाए। तो ये सब काम डीडीओ और ये जो सहायक आयुक्त जिला संयोजक कार्यालय हैं, आपके संकुल और आपका विद्यालय उनके काम हैं। उक्तानुसार अतिथि शिक्षकों के अनुभव प्रमाण पत्र जारी करना सुनिश्चित करें तो ये निर्देश दिए गए हैं आयुक्त जनजाति कार्य विभाग मध्य प्रदेश के द्वारा। तो ये कुछ महत्वपूर्ण बातें रहीं। तो इससे यह स्पष्ट हो जाता है, एक बार मैं पुनः इसको स्पष्ट कर दूँ कि जो शिक्षा विभाग में हमारे अतिथि मित्र काम कर रहे हैं उनके तो ऑनलाइन अनुभव प्रमाण पत्र जनरेट हो रहे हैं, लेकिन जो एजुकेशन डिपार्टमेंट में काम नहीं कर रहे, जो जनजाति विभाग में काम कर रहे हैं, ट्राइबल क्षेत्र में काम कर रहे हैं, ऐसे अतिथि शिक्षक के जो अनुभव प्रमाण पत्र हैं वो ऑफलाइन बनाए जाएँगे। पूरी प्रक्रिया इसमें बताई गई है। तो आप अब क्या है कि जो भी हमारे अतिथि मित्र हैं वो अपनी प्रक्रिया को आगे बढ़ा सकते हैं अनुभव प्रमाण पत्र बनवाने के क्षेत्र में। तो चलिए इसमें दे, और इसमें जो अनुभव प्रमाण पत्र आपका बनेगा तो ये दोनों जब आप चूज करेंगे तो आपको दोनों तर, तरफ मान होना चाहिए। यानी कि आपका जो अनुभव प्रमाण पत्र जनजाति क्षेत्र का बन रहा है, जनजाति स्कूलों का बन रहा है, वो तो आप आपका अनुभव आप लगाएँगे, और ये अगर आप एजुकेशन डिपार्टमेंट में आपकी ज्वाइनिंग हो रही है तो वहाँ भी ये अनुभव प्रमाण पत्र आपका काम करेगा। तो ये यहाँ एक चीज़ मैं स्पष्ट करना चाहता हूँ, ऐसा होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि सिर्फ अनुभव प्रमाण पत्र अगर अतिथि जो ट्राइबल के हैं तो ट्राइबल का जो अनुभव प्रमाण पत्र है तो ट्राइब ट्राइबल में जब वो ज्वाइन ज्वाइन करेंगे तभी उनका अनुभव प्रमाण पत्र मान्य होगा, एजुकेशन डिपार्टमेंट के स्कूलों में मान्य नहीं होगा। ऐसा नहीं होना चाहिए, दोनों स्कूलों में मान्य होना चाहिए।
चलिए हम संदर्भित जो आपका अनुभव प्रमाण पत्र का लिए ये जो आपका अनुभव प्रमाण पत्र का प्रारूप इसमें संलग्न है और ये प्रारूप आप देख लीजिए, इसको आपको भरना है और आपको आपके कार्यालय संस्था का नाम लिखना है, दिनांक लिखना है, अतिथि शिक्षक अनुभव प्रमाण पत्र देखिए, विद्यालय का डाइस कोर्स लिखना है जहां आप पढ़ा रहे हैं, विद्यालय का नाम लिखेंगे, पीबी से संबंधित जानकारी देंगे, आ, रोल नंबर लिखेंगे, पद लिखेंगे और विषय लिखेंगे। पद में आप माध्यमिक शिक्षक हैं, उच्च माध्यमिक शिक्षक या फिर आप प्राथमिक शिक्षक, विषय आप किस विषय के हैं, अतिथि शिक्षक से संबंधित जानकारी, या पंजीयन नंबर लिखेंगे, है ना, मोबाइल नंबर, और इसके बाद नाम लिखेंगे, पद जिसके विरुद्ध कार्य किया हो एक दो तीन वर्ग में, और वर्ग एक दो की स्थिति में विषय आप लिखेंगे, क्योंकि वर्ग तीन में तो संपूर्ण विषय होते हैं, वर्ग एक दो की विषय आपको यहाँ लिखना पड़ेगा कि आप किस विषय से परीक्षा पास किए हैं या पढ़ा रहे हैं। जो आप अतिथि अनुभव प्रमाण पत्र बनवाना चाहते हैं वो किस विषय से आप पढ़ा रहे थे। सत्रवार उपस्थिति दिवस आपको पूरा लिखना है, पाँच वर्षों का इसमें दिया गया है, तो इसे आप पूरा करेंगे। फिर संस्था प्रमुख का सत्यापन, फिर संस्था प्रमुख का सत्यापन आप करेंगे, करवाएंगे। संस्था प्रमुख जो है वो अपना यहाँ नाम, पदनाम और हस्ताक्षर करेंगे, यहाँ आपको कुछ करने की आवश्यकता नहीं है। फिर कार्यालय संकुल प्रचार आपके आवेदन को जो है वो फिलअप करेंगे और यहाँ से अपने हस्ताक्षर वगैरह ये सब करेंगे। उसके बाद कार्यालय सहायक आयुक्त या जिला संयोजक जिला ये यहाँ अपनी कार्रवाई करेंगे। तो ये आपका प्रारूप है, इस प्रारूप को आप निकलवा लीजिए। इसके बाद देखिए जो संदर्भित जो पत्र थे उनकी हम मैं बात करूँगा। तो संदर्भित पत्र इसमें दिया हुआ है कि आप तीस बारह उन्नीस का पत्र देखें और इक्कीस दस बाईस का देखें। तो ये हमारे बीच में तीस बारह उन्नीस का पत्र है अतिथि शिक्षक के अनुभव प्रमाण पत्र के संबंध में। वही सारी जानकारियाँ इसमें भी दी गई हैं जो अभी हमने आपको बताया है। इसी प्रकार से अभी अभी जारी हुआ था जो इक्कीस दस बाईस को लेटर, उसमें भी लिखा गया था कि अतिथि शिक्षक के अनुभव प्रमाण पत्र जारी करने के बाबत विषयांतर के संदर्भित पत्र का अवलोकन करें। वर्तमान में उच्च माध्यमिक शिक्षक एवं माध्यमिक शिक्षक के नियोजन हेतु डॉक्यूमेंट अपलोड करने की प्रक्रिया प्रचलन में है। शीघ्र ही प्राथमिक शिक्षक के डॉक्यूमेंट सत्यापन की कार्यवाही प्रारंभ होने वाली है। अतः आयुक्त लोक शिक्षण संचालनालय के संदर्भित पत्र में दिए गए निर्देशानुसार अतिथि शिक्षक अनुभव प्रमाण पत्र जारी करने की कार्यवाही सुनिश्चित करें। तो ये आपको आ, मतलब कि इसमें भी वही चीज़ है। तो ये आपके संदर्भित जो पत्र हैं वो इसमें संलग्न है और आपको ये वाला पत्र निकलवाना है और इसको आपको फिलअप करके कार्यवाही करवा करके आप अपना जल्द से जल्द अनुभव प्रमाण पत्र बनवा सकते हैं। तो आज बस इतना ही। सभी मित्रों को बहुत बहुत नमस्कार। जय हिंद।